पूरी दुनिया के वैग्यानिक जहां COVID-19 की दवा ढूंडने में लगे हैं वही टेकसस यूनिवरस्टी के वैग्यानिकों ने एक बड़ा दावा किया वैग्यानिकों का कहना है कि लामा में ऐसी शमता विकसित कर ली जो COVID-19 को रोकने में मददगार टेकसस यूनिवरस्टी ने एक बयान जारी कर इस बात की जानकारी दी वैग्यानिकों का कहना है कि चार साल के लामा में इस वारस से लड़ने की शक्ती है वैग्यानिकों ने इस लामा को विंटर नाम दिया है टेकसस यूनिवरस्टी के शोद करताओं की एक टीम, National Institute of Health और बेल्जियम की घेंक यूनिवरस्टी बहुत दिनों से ऐसी अंटीबॉडी की तलाश मित जिन्होंने सालों पहले आयसार्थ या मर्स जैसे वारस का मुकाबला किया तो इसके लिए बेल्जियम के ग्रामीर इलाकों में पाय जाने वाले लामा और फिर्ड पर शोद किया जा रहा है वैग्यानिकों का दावा है कि विंटर नाम के इस लामा के खून से ऐसी अंटीबॉडी बनाई जा सकती जो मानव को शिकाओं को COVID-19 से बचा सकता बीमार पढ़ने पर ये लामा दो अलग-अलग प्रकार के अंटीबॉडी का अपने शरीर में उत्पादन करता है इन में से एक अंटीबॉडी ठीक वैसी ही होती है जैसी इंसानों के इम्यून सिस्टम से बनती जबकि दूसरी अंटीबॉडी बहुत छोटी होती वैग्यानिकों की टीम एक नई अंटीबॉडी बनाने में काम्याब भी जो COVID-19 संक्रमन के प्रभावों को बे असर कर सकती Academic Journal Cell में फ्रकाशत एक सड़ी में इस बात का दावा किया गया हालाकि सड़ी के अभी सावधानी से समीक्षा की जारी वैग्यानिकों की टीम अब अन्यस्तंधारी जीवों पर ये परीक्षन करने की योजना बना रही है टीम ने 2020 के अंध तक इसका मानव परीक्षन शुरू करने की भी उम्मीद जताई Molecular Bioscience के Associate Professor की माने तो ये पहली ऐसी आंटीबॉडी है जो SARS COVID-2 को बे असर करेग प्रोफेसरों की माने तो कोरोना का संभावित इलाज वैक्सीन की बजाए एक अंटीबॉडी थेरपी होगी जो लोगों को तेजी से बचाने का काम करेगी तो आप समझ सकते हैं कि COVID-19 को लेकर दुनिया में क्या चल रहा इससे पहले इसराइल इटली ब्रिटेन के वैग्यानिकों ने ये दावा कर दिया है कि COVID-19 की दवाब बन गए लेकिन इस COVID-19 से लड़ने के मामले में अभी तक कोई पुखता सबूत या खबर दुनिया के किसी भी देश के वैग्यानिकों ने नहीं दिया सबी वैग्यानिकों ने सर्फ शुरुवाती रुजान के बारे में बताया है रिजल्ट किसी ने नहीं दिया और ये रिसर्च भी कुछ उफी करह का है